नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारत के प्रतिनिधियों का बेबाक होकर स्पष्ट रूप से यूएन असेंबली में अपनी बात रखना कोई नई बात नहीं है। इस कड़ी में भारत की एक और मजबूत आवाज़ जुड़ गई है जो है ruchira kamboj. कौन है ruchira kamboj जो है यूएन में भारत की मजबूत आवाज़? क्या-क्या उन्होंने कहा है, कौन-कौन से मुद्दों पर उन्होंने बात की है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ बता दूं, ruchira kamboj जो कि भारत की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है टू द यूएन एम्बेसडर, वहाँ पर आ, कुछ पूछा गया democracy के संबंध में, तो उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि हमें आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि लोकतंत्र में क्या किया जाना चाहिए। इसी के बारे में और डिटेल में बात करेंगे, बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर for all my class update schedules and PDFs. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी special classes and plus courses के लिए। स्पेशल क्लास के टाइमिंग्स हैं 5 पी एम। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है N D live 10। Application open कीजिए। अगर आप पहली बार जा रहे हैं तो आप जाकर सिर्फ मेरी, मेरा कोड यूज़ करेंगे और आप फ्री क्लास को एक्सेस कर सकते हैं। चलिए न्यूज़ देख लेते हैं। तो India does not need to be told what to do on democracy. Bharat को ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि लोकतंत्र में क्या किया जाना चाहिए। ये कहना है देश की permanent representative to UN ambassador Ruchira Kamboj का, जिन्होंने अभी भारत ने प्रेसिडेंसी अज्यूम की है UN Security Council की for the month of December. ठीक है, हाल ही में इन्होंने कहा, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमने अभी हाल ही में अज्यूम की है presidency of the 15 nation UN Security Council for the month of December, जिस दौरान में इस पूरे दिसंबर के समय में we will be hosting signature events on countering terrorism, terrorism counter करने के लिए जो इवेंट्स होंगे उनको हम होस्ट करेंगे। साथ में रिफॉर्म्ड मल्टीलेटरलिज्म से संबंधित भी चीज़ों पर इवेंट्स को होस्ट किया जाएगा भारत के द्वारा। नाउ काम्बोज की अगर हम बात करें तो वो भारत की पहली महिला परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है यूएन में और वो प्रेसिडेंट सीट पर बैठेंगी और एट द हॉर्सशू टेबल। तो ये इतनी डिटेल्स में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है, हम इन्होंने क्या क्या कहा है उसके बारे में ज़्यादा ज़रूरी है बात करना। सो, पहले दिन जब भारत ने प्रेसिडेंसी अज्यूम की, उन, वो एड्रेस कर रही थी रिपोर्टर्स को in the UN headquarters on the monthly programme of work कि पूरे महीने में कैसे काम होता है, उसमें वो काम बात चल रहा था, जिसमें एक क्वेश्चन उनसे पूछा गया regarding democracy and freedom of press in India, कि लोकतंत्र और जो आज़ादी है प्रेस की भारत में, उस संबंध में क्वेश्चन उनसे पूछा गया और उनका जवाब जो था काफ़ी बेबाक तरीके से उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा to that I would like to say that we don't need to be told what to do on democracy. हमें बताने की ज़रूरत नहीं है लोकतंत्र में क्या किया जाना चाहिए। इसके आगे उन्होंने क्या कहा इस संबंध में, आगे उन्होंने कहा कि भारत विश्व की सबसे एंशिएंट सिविलाइजेशंस में से है विश्व की, और भारत में democracy की रूट्स जो है ना वो 2500 साल पुरानी है। तो हम ये कह सकते हैं कि हम हमेशा से ही क्या थे, एक लोकतंत्र थे। Coming down to very recent times, अगर अभी की बात करें तो हमारे जो तीनों पिलर्स हैं democracy के वो इंटैक्ट हैं। तीन ऑर्गन्स होते हैं गवर्नमेंट के, which is legislature, executive and judiciary. और साथ ही यहाँ पर उन्होंने चौथा स्टेट या चौथा पिलर की बात भी की, प्रेस। तो ये सभी इंटैक्ट हैं और सभी सही तरीके से काम कर रहे हैं। और साथ साथ हमारे यहाँ एक बहुत ही वाइब्रेंट सोशल मीडिया भी है। सो, देश जो है ना, भारत देश जो है, ये दुनिया की सबसे बड़ी democracy है। हर पाँच साल में हमारे यहाँ सबसे बड़ा लोकतांत्रिक चुनाव की प्रक्रिया की जाती है और सभी को आज़ादी है, वो क्या कहना चाहते हैं, उनकी क्या इच्छा है, and what they please, and this is how our country functions. मतलब यहाँ पे सभी को अपनी बात रखने की आज़ादी है। It is rapidly reforming, transforming and changing. साथ में उन्होंने कहा हम बहुत तेज़ी से रिफॉर्म हो रहे हैं, ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं और बदल भी रहे हैं बदलते समय के अनुसार। और जो ट्रैजेक्टरी है भारत का, मतलब जो बदलाव की जो जो प्रोग्रेस है, वो उसकी जो ट्रैजेक्टरी है वो काफ़ी ज़्यादा क्या है, प्रोग्रेसिव है, इम्प्रेसिव है, काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेसिव है। अगर ruchira kamboj एक पर्सन की बात करें तो she is a straight talker, वो सीधी बात करती हैं और वो ये बिल्कुल इंश्योर करती हैं, उनकी बातों से पता लगता है कि वो इंश्योर करती हैं कि भारत के लिए जब भी वो बात करें तो she puts the best foot forward. हमेशा सही मुद्दों पर सही बात, सटीक बात करने के लिए वो जानी जाती हैं world stage पर। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हद तक ये क्लियर किया कि भारत एक ऐसा देश नहीं है जिसको पुश अराउंड किया जा सकता है, जिस पर आप दबाव डाल सकते हैं। एक बहुत बड़ा देश है और बहुत ही प्राउडली हम अपनी हेरिटेज के साथ, अपनी सिविलाइजेशन, जिसमें हमारी जो भी संस्कृति है, सभ्यता है, उनके साथ खड़े हैं। अपने relations with the competing international blocs, इनके साथ साथ ना केवल हम अपनी सभ्यता संस्कृति के साथ बल्कि जो वैश्विक स्तर पे जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनल डिप्लोमेट्स हैं या जो भी इंटरनेशनल ब्लॉक्स हैं, उन सभी के साथ हम मजबूती से खड़े हैं, प्राउडली खड़े हैं, हम सही चीज़ों का साथ देते हुए खड़े हैं। साथ में उन्होंने एक क्लियर मैसेज भी दिया जब उनसे क्वेश्चन पूछा गया रशियन फॉरेन मिनिस्टर के असर्शन से संबंधित कि western military group NATO push कर रहा था न्यू दिल्ली को towards the anti Moscow and anti Beijing alliance. ऐसा उनसे पूछा गया तो उसमें उन्होंने साफ साफ कहा कि देखिए हमारा एक संबंध, हमारा एक रिलेशन है रशिया के साथ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है रशिया के साथ, और वहीं अगर हम यूएस के साथ रिलेशनशिप की बात करें तो ये कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप है हमारी, जो कब जो जितनी क्लोज अभी है इतनी क्लोज कभी भी नहीं थी, काफ़ी बेहतर स्थिति में है, क्लोजर है, टाइटर है और स्ट्रॉन्गर देन है।
ठीक है, ऐसा कभी भी नहीं था। आज जितने मजबूत संबंध हमारे बाकी देशों के साथ हैं। अगर चाइना के संबंध में बात करें तो चाइना के संबंध में भी बहुत बार उन्होंने बात की और ये पहली बार नहीं है कि काम्बोज ने चीज़, चीज़ें बोली हैं द वे दे आर. वो घुमा फिरा कर चीज़ों को नहीं बोलती, शी स्पीक्स स्ट्रेट। यहाँ पर उन्होंने वो कभी भी मतलब हेजिटेट नहीं किया अपना स्टैंड लेते हुए। Since taking over the role in June, जून से वो ये काम कर रही हैं। She has worked tirelessly to bring problems related to counter terrorism into focus. मतलब जून ऑनवर्ड्स इन्होंने अपना काम शुरू किया था यहाँ पर और तब से वो रेगुलरली टायरलेसली काम कर रही हैं काउंटर टेररिज्म को फोकस में लाने के लिए, उसके संबंध में जो प्रॉब्लम्स हैं वो उन प्रॉब्लम्स को लाने के लिए ताकि काउंटर किया जा सके टेररिज्म को, सॉरी, ठीक है। Taking on mighty China has not been a problem for her. मतलब वो ऐसा नहीं है कि वो घुमा फिरा के चीज़ें बोलती हैं, वो सीधी साफ बात करती हैं। लास्ट वीक ही छब्बीस ग्यारह एनिवर्सरी से पहले ही उन्होंने कहा था कि भारत के जो एफर्ट्स हैं जिसमें वो सैंक्शन लगाना चाह रहा है on the perpetrators and facilitators of the छब्बीस ग्यारह जो दो हज़ार आठ में मुंबई में अटैक्स हुए थे, उनको ब्लॉक किया गया है पॉलिटिकल रीजंस की वजह से पास्ट में। इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। हम सभी जानते हैं कि यूएस और भारत सैंक्शन लगाना चाहता है कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस पर, कुछ ऐसे लोगों पर जो कि इन्वॉल्व हैं छब्बीस ग्यारह जैसी गतिविधियों में और जिनको ब्लॉक हमेशा कौन कर देता है, चाइना आके ब्लॉक करता है। तो she is always said that clearly, जो कि मतलब ये पॉलिटिकल रीजंस लाकर वो बोल देते हैं कि पॉलिटिकल कारण है because we know the relationship that China and Pakistan share, ठीक है, जो कि कैपरेंट मतलब पता है हमको रेफरेंस है चाइना के रिपीटेड मूव से to block New Delhi's attempt to blacklist Pakistan based terrorist at the UN, वो ब्लैकलिस्ट नहीं होने देता है। नाउ इस संबंध में जब चाइना ने जब भी सैंक्शंस को ब्लॉक करने के लिए चीज़ें की हैं उस संबंध में there are couple of videos that I have already made in the past also, आप जाकर प्लेलिस्ट में वीडियोस चेक कर सकते हैं तो आपको ये डिटेल समझ में आ जाएगी मैं किस बारे में बात कर रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने कोट अनकोट कहा, हमारे जो भी एफर्ट्स हैं जिस सैंक्शन करने के लिए इन टेरर अटैक्स को, उनको ब्लॉक किया जाता है और ये लोग जो हैं जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं वो आराम से बाहर घूम रहे हैं, फ्रीली घूम रहे हैं और क्रॉस बॉर्डर अटैक्स भी कर रहे हैं हमारे देश पर। यहाँ पर उन्होंने कहा कि टेररिज्म जो है एक बहुत बड़ा खतरा है इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी के लिए, ठीक है। इसी में आगे अगस्त में भी काम्बोज ने एक स्वाइप लिया था चाइना पर over UNSC, United Nation Security Council, over double standards in fighting terrorism, कि डबल स्टैंडर्ड शो करते हैं टेररिज्म, एक तरफ बोलते हैं टेररिज्म को ख़त्म करना चाहिए, दूसरी तरफ टेररिज्म को सपोर्ट भी कर रहे हैं। बिना नाम लिए नेबरिंग नेशन का during the meeting on international peace and security she said common security is only possible, अगर हम सहयोग करेंगे साथ में सभी का सुरक्षा तभी पॉसिबल है when countries respect each other's sovereignty and territorial integrity. जब देश की जो इंटीग्रिटी है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है और सॉवरेनिटी है, संप्रभुता है, उसको रिस्पेक्ट किया जाएगा जैसा कि दूसरे लोग हमसे एक्सपेक्ट करते हैं।
ये तभी हो सकता है जब आप अगर हमसे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि हम आपकी इंटीग्रिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी को रिस्पेक्ट करें, तो आपको हमारी भी इंटीग्रिटी को और सॉवरेनिटी को रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। मतलब it can not be a one way route, it has to be two ways, दोनों तरफ से होना ज़रूरी है। और ये जो रिमार्क था ये उनका तब आया था against the backdrop of military stand off Bharat और चाइना के बीच में on the LAC, line of actual control. तो काफ़ी स्पष्ट शब्दों में शब्दों में वो अपनी चीज़ें महत्वपूर्ण रूप से और सही तरीके से, सटीक रूप से, स्ट्रेट तरीके से वो अपनी बातें बोलती हैं। पाकिस्तान के संबंध में बात करें तो पाकिस्तान के संबंध में भी का, काम्बोज ने एकदम जो उनके जो फ्रिवलस और पॉइंटलेस स्टेटमेंट्स वो यूएन में पास करते हैं उनको जाने नहीं दिया। एक इमरजेंसी सेशन हुआ यूएन जनरल असेंबली का अक्टूबर में, जहां पे उन्होंने स्लैम किया पाकिस्तान को, जिन्होंने इशू रेज किया था पाक कश्मीर का, और कहा कि हमने बहुत बार देखा है, कोई सरप्राइज नहीं है हमारे लिए कि बार बार ये अटेम्प्ट हो रहा है कि जहाँ पर एक डेलीगेशन लाया जाता है to misuse this forum and make frivolous and pointless remark against my country. मतलब गलत और बे बेबुनियाद रिमार्क्स यहाँ पर किए जाते हैं। साथ में उन्होंने कहा कि इस तरह की स्टेटमेंट को एक कलेक्टिव कंटेम्प्ट, सभी लोग इसका विरोध करें और साथ में थोड़ी सहानुभूति भी हो इस माइंडसेट के लिए जो रिपीटेडली अटर करता है फॉल्सहुड। मतलब इन पर सहानुभूति भी होनी चाहिए कि आप बार बार गलत चीज़ें बोल रहे हो। तो इस तरह की बातें भी ruchira kamboj ने बोली हैं। साथ में उन्होंने स्ट्रेस किया है कि पाकिस्तान को रोक देना चाहिए cross border terrorism so that our citizens can enjoy their right to life and liberty. ये पाकिस्तान को बंद करने की ज़रूरत है क्योंकि हमारे नागरिक अपनी जो right to life and liberty है उसको नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं फ्रीली। ठीक है, साथ ही यूएनएससी के रिफॉर्म्स के संबंध में भी उन्होंने बात की, जहां पर उन्होंने चेंज के लिए कहा। काम्बोज ने कहा कि चेंज जो है यूएनएससी में वो ज़रूरी है क्योंकि एक ग्लोबल बॉडी है टू अंडरटेक अर्जेंट रिफॉर्म्स। एक बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है, ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन Security Council, जहां पर उन्होंने कहा कि रिफॉर्म, परफॉर्म एंड ट्रांसफॉर्म, या तो यूएनएससी को रिफॉर्म होना पड़ेगा, परफॉर्म करने पड़ेंगे जो चीज़ें जो उनके जो उनकी जिस वजह से इसको क्रिएट किया गया था, और ट्रांसफॉर्म भी करना पड़ेगा अपने आप को बदलती हुई जो भी सिचुएशन या सिनेरियो है, ग्लोबल सिनेरियो, या फिर उनको एक्चुअली एक खतरा है कि उनको कोई और ऑर्गेनाइजेशन सुपरसीड कर जाएगी यूएनएससी को। UNSC now right now is the you know very important organisation to combat terrorism and all the global issues. उसको संभालने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। अगर अभी यूएनएससी रिफॉर्म, परफॉर्म या ट्रांसफॉर्म नहीं होती तो एक खतरा है उसको कि उसको सुपरसीड कर देंगी कोई और ऑर्गेनाइजेशन जो ज़्यादा दैट आर मोर रिप्रेजेंटेटिव, जो ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो ज़्यादा चीज़ों को सही तरीके से लेती हैं, ट्रांसपेरेंट हैं और डेमोक्रेटिक है नेचर में। ये उन्होंने अगस्त में कहा था। यहाँ पर परमानेंट मेंबरशिप को बढ़ाने की बात भी है एक रिफॉर्म की तरह यूएनएससी में कि अभी यूएन में द फाइव परमानेंट मेंबर्स, तो यूएन में और परमानेंट मेंबर्स होने चाहिए और ज़्यादा से होनी चाहिए, डेमोक्रेटिक तरीके से होना चाहिए। इन सब चीज़ों के संबंध में रिफॉर्म्स को लेकर पहले भी बात हो चुकी है।
यहाँ पर उन्होंने एड्रेस करते हुए कहा था यूएनएससी के मेंबर्स को, the ambassador said that the meeting was an opportunate moment to engage in serious discussion about India's call for reform multilateralism. Multilateralism होना चाहिए जो कि कोर है of which lies the reform of the council. Multilateralism की बात करें तो बेसिकली इट इज़, अगर इंटरनेशनल सिनेरियो में सिंपल शब्दों में बताऊं तो ये वो एक तरह का हुआ कि एक से ज़्यादा देश जब साथ में कॉमन गोल के लिए काम करते हैं तो इसको लाना ज़रूरी है। That is what she meant by multilateralism here. कि दो तीन नेशन जब साथ में मिलके काम करते हैं ना, कि जैसे काउंटर टेररिज्म के लिए हो कि भाई टेररिज्म को कैसे कॉम्बैट किया जाए, कैसे काउंटर किया जाए, इन सब चीज़ों के लिए जब साथ में देश आकर काम करेंगे और इसी से रिफॉर्म हो सकता है काउंसिल का, United Nation Security Council का। ये बेसिक चीज़ है। Uh, साथ साथ अगर हम इनकी पर्सनालिटी की बात करें तो ये काफ़ी बड़ी एक मतलब she is a master of foreign affairs और यूएन में अपने रोल से पहले she is fifteen eight year, fifty eight years old, sorry fifty eight years old हैं, उन्होंने डेकेड स्पेंड किए हैं in dealing with foreign affairs. ये पहली बार नहीं है जब वो भारत को यूएन में रिप्रेजेंट कर रही हैं। She is served as a counsellor at India's permanent mission to the UN between 2002 and 2005, 2002 से 2005 के बीच में भी उन्होंने काम किया है यूएन में, India के परमानेंट मिशन में। इसके साथ साथ ये एक इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर है 1987 बैच की, और वो भारत की एम्बेसडर रह चुकी हैं भूटान में, जब ये पहली महिला एनवॉय थी, एनवॉय थी टू द हिमालयन किंगडम। ठीक है, इसके अलावा she is also served as the Indian high commissioner to South Africa and kingdom of Lesotho between 2017 से 19, और India's consul general in South Africa from 2006 to 2009। These are few of her achievements. इसके अलावा भी वो काफ़ी ज़्यादा अलग अलग देशों में भारत को because she is an IFS officer, तो आईएफएस रह चुकी हैं, मतलब आईएफएस हैं एक्चुअली ये 1987 बैच की, तो वो अलग अलग जगह पे भारत को रिप्रेजेंट करती रही हैं। So this is about Ruchira Kamboj. I hope आपको सेशन अच्छा लगा हो। दोस्तों छः महीने से कम समय बचे हैं अभी आपके पास, अभी जाकर जुड़ जाइए रफ्तार एक्सेलरेट बैचेस से अगर आप सीरियस हैं आप 2013 के अटेम्प्ट, 2023 के अटेम्प्ट के लिए, और जुड़िए हमारे दिग्गजों के साथ at a very special price. अभी जाकर एनरोल कर लीजिए with my code N D live ten here. Raftaar batch revision batch होगा एक तरह से, मतलब कंप्लीट रिविजन बैच होगा यहाँ पे इंग्लिश और बाइलिंगुअल में एक्सेलरेट होगा इंग्लिश में, जहाँ पर ये दिग्गज आपको पढ़ाएंगे। सी सैट आपकी तैयारी में कोई रोड़ा ना बने उसके लिए स्पेशल बैच शुरू हो रहा है। कोड है एन डी लाइव टेन। बैच शुरू हो रहा है बाईस, बारह दिसंबर से, अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। लोन फैसिलिटीज़ ऑल्सो देयर, ये भी आप अवेल कर सकते हैं प्लेटफॉर्म पर। Last mile free interview guidance program, mains का रिजल्ट बहुत जल्दी आउट होने वाला है। इंटरव्यू के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं तो this is the right platform to join. Join it for free.
interview guidance now with my code N D live ten. Doubt solution section में जाकर आप mains, UPSC mains, G S P Y Q 2018 से लेकर 2021 तक चेक कर सकते हैं। Video solutions are live now, अभी जाकर चेक कर लीजिए और अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा बेहतर कीजिए और सही डायरेक्शन ले जाइए। So that is it from my side. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest updates also. Thank you so much. God bless.